चलो ट्रेडिंग सीखते हैं। एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल trader deepa में स्वागत है। और जैसा कि आपने पिछली वीडियो देखी होगी कि जो ये सिंपल सी Strategy है जिसे हम अभी तक nifty और bank nifty में ही अप्लाई करते थे और देखते थे कि इसका रिजल्ट कैसा आता है डेली। और सच में यकीन मानिए इसमें जो bank nifty और nifty में हमने देखा ना तो उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। मतलब profit के साइड हमारे ट्रेड ज़्यादा क्लोज हुए हैं और loss के साइड में हमारे ट्रेड कम क्लोज हुए हैं। अगर आपने पूरी वीडियो नहीं देखी है तो हमारे चैनल चलो ट्रेडिंग सीखते हैं, उस चैनल पे सारी वीडियो डेली वीडियो मैं अपलोड करती हूँ bank nifty और nifty की, तो वहाँ पे आप देख लीजिएगा लास्ट वन मंथ का। और इस वाले चैनल पे मैं लास्ट दो तीन दिन से वीडियो अपलोड कर रही हूँ bank nifty और nifty का। डेली का वीडियो मैं अपलोड करती हूँ कि इस Strategy ने bank nifty और nifty में कैसा वर्क किया है। और कल मैंने फर्स्ट टाइम सेंसेक्स में ट्राई किया कि ये Strategy सेंसेक्स में कैसा वर्क करती है। और आपने वीडियो नहीं देखी तो वहाँ पे देख लीजिएगा, बहुत अच्छे ट्रेड मिले थे सेंसेक्स में और इस Strategy ने बहुत अच्छा वर्क किया था सेंसेक्स में। तो मैंने सोचा चलो इसको हम nifty में भी देख लेते हैं, nifty फिन सर्विस में और मिड कैप में भी देखते हैं कि ये Strategy यहाँ पे भी वर्क करती है या नहीं करती है। तो यहाँ पे हम nifty फिन सर्विस का भी देख लेते हैं और इसके बाद मैं मिड कैप में भी चेक करूँगी इस Strategy को कि ये वहाँ पे कैसा वर्क करती है, क्योंकि जो एक्सपायरी रहती है ना वो हर दिन एक्सपायरी रहती है। कभी मिड कैप का रहेगा तो कभी सेंसेक्स का, कभी bank nifty का, कभी nifty का। तो ऐसे करके पाँच दिन में ना हमारे पाँचों दिन के एक्सपायरी रहते हैं। तो ये Strategy अगर एक्सपायरी के दिन वर्क करेगी ना तो बहुत अच्छा वर्क करेगी, क्योंकि जब अभी भी हम ट्रेड लेंगे ना तो हम डरेंगे नहीं, क्योंकि हम अपनी Strategy के हिसाब से जहाँ ट्रेड बनेगा ना वहीं पे लेंगे और उससे हमें डर नहीं लगेगा और हमारा एसएल हमें पता रहेगा कि हमारा Stoploss यहाँ पे लगाना है और उस हिसाब से हम बिना डरे ट्रेड ले सकते हैं, लेके और Stoploss लगा सकते हैं, ठीक है। और वीडियो जब तक आप पूरा नहीं देखोगे यकीन मानो आपको कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है। आप किसी की भी वीडियो देखिए, मेरी देखिए, किसी और की देखिए, जी मतलब जिनकी चीज़ों पे आपको भरोसा है, विश्वास है ना, पूरी वीडियो देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। नहीं तो फिर ऐसे स्किप करके देखने से अच्छा वीडियो आप नहीं देखेंगे ना तो वो अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया है कि Strategy के हिसाब से हम क्या करते हैं, सबसे पहले प्रीवियस डे का हाई, लो और क्लोजिंग मार्क करते हैं। और यहाँ पे आप देखोगे मैंने प्रीवियस डे का हाई ग्रीन कलर से मार्क किया है, येलो से हमने प्रीवियस डे का क्लोजिंग मार्क किया है और ग्रीन कलर से हमने प्रीवियस डे का लो मार्क किया है, सॉरी रेड कलर से लो मार्क किया है, येलो से क्लोजिंग और ग्रीन कलर से हाई मार्क किया है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं आज की डेट में, जहाँ पे nifty finnifty का हम चार्ट देख रहे हैं। आप देखोगे यहाँ पे nifty फिन सर्विस लिखा है ऊपर, तो यहाँ पे हम nifty फिन सर्विस का चार्ट देख रहे हैं और इस Strategy के हिसाब से हमने मार्किंग कर दिया है। अगर आपने Strategy की वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले आप जाकर हमारे चैनल चलो ट्रेडिंग सीखते हैं, इस चैनल पे आप जाकर वहाँ पे देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने पहले Strategy की वीडियो डाली और एक ही Strategy की वीडियो डाली है और उसके बाद पूरा हमने वन मंथ वीडियो डाला है bank nifty और nifty में कि ये वो Strategy वहाँ पे कैसा वर्क करती है, तो वहाँ पे आप वो जाकर Strategy की वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अब हम देखेंगे, चार्ट को थोड़ा बड़ा करते हैं यहाँ पे हम, ये देखिए यहाँ पे हमने चार्ट को बड़ा कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखेंगे फर्स्ट फाइव मिनट्स की कैंडल, फिर nifty में सवा नौ बजे की कैंडल को देखेंगे। ये कैंडल क्लोज कहाँ पे हुई है, प्रीवियस डे हाई के ऊपर जाकर क्लोजिंग दी है, ठीक है। बट इस कैंडल को अगर आप देखोगे ना तो ये बेरिश टाइप की कैंडल है, ठीक है, क्योंकि इसको सेलर देखेंगे वहाँ, बायर तो उसको कैंडल को वहाँ तक लेके गए, ठीक है, कहाँ तक, twenty thousand four eighty six, four eighty seven तक, ठीक है। बट सेलर उसको लेके नीचे कहाँ पे बंद किए, twenty thousand four sixty nine के आसपास, ठीक है। तो ये बेरिश कैंडल है, तो यहाँ पे हम कोई ट्रेड नहीं लेंगे, ठीक है। अगर इसी जगह पे बुलिश कैंडल बनी होती, ठीक है, तो यहाँ पे हम ट्रेड ले लेते जैसी नेक्स्ट कैंडल इसको ब्रेक करती, ठीक है। तो यहाँ पे हम कैंडल को देखेंगे बेरिश कैंडल है, तो यहाँ पे हमारा कोई ट्रेड नहीं बनता। उसके बाद देखेंगे इस वाली कैंडल को जो कि नौ बजकर पच्चीस मिनट की कैंडल है। नौ बजकर पच्चीस मिनट की कैंडल से पहले हम नौ बजकर बीस मिनट की कैंडल को, को देखेंगे, क्योंकि इस कैंडल को देखेंगे ना, थोड़ा और चार्ट को हम बड़ा करते हैं। ये देखिए नौ बजकर बीस मिनट की कैंडल को देखेंगे ना, ये बुलिश कैंडल बनी है, प्लस प्रीवियस डे जो हाई था उसके ऊपर ये कैंडल ने क्रॉस किया है, ठीक है। तो जैसे ही नेक्स्ट कैंडल इसके ऊपर निकलेगी हम एंट्री ले लेंगे। अब इस रेड वाली कैंडल को देखेंगे ना, तो इस वाली कैंडल के ऊपर निकली ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे दोनों का जो हाई है almost forty twenty thousand four eighty five के आसपास ही आ रहा है दोनों का हाई, ठीक है, क्योंकि इसमें देखेंगे ग्रीन में थोड़ी सी शेडो है और रेड में शेडो नहीं है इसके लिए। और यहाँ पे दोनों का जो हाई है वो ऑलमोस्ट सेम है, तो यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल इसको ब्रेक नहीं की ऊपर के साइड में, तो कॉल साइड की ट्रेड नहीं बनती, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं इस वाली कैंडल में, नाइन थर्टी की कैंडल। नाइन थर्टी की कैंडल के पहले देखेंगे नाइन ट्वेंटी फाइव की कैंडल, ये भी बुलिश टाइप की कैंडल है, बट इसके ऊपर भी नेक्स्ट कैंडल निकली नहीं, तो वहाँ पे भी कोई ट्रेड नहीं बनता। उसके बाद हम आएंगे नाइन थर्टी की कैंडल में, जो कि देखेंगे ये नाइन थर्टी की कैंडल थोड़ी सी बुलिश टाइप की कैंडल है, बट कोई बात नहीं, ये इसको क्या करेंगे, जो प्रीवियस डे जो हाई है उसके नीचे इस कैंडल ने क्लोज किया, ठीक है। और बुलिश का इसको बुलिश बेरिश दोनों बोल सकते हैं, क्योंकि आप बॉडी देखोगे रेड में बनी है और यहाँ पे देखेंगे विक्स भी ज़्यादा बड़े नहीं है, छोटे ही हैं विक्स, ठीक है। तो यहाँ पे हम बेरिश कैंडल इसको पकड़ के चलते हैं, जैसे इसको नेक्स्ट कैंडल ब्रेक करेगी आप देखोगे इस वाली रेड कैंडल ने नाइन थर्टी फाइव की रेड कैंडल ने इसको नीचे की साइड में ब्रेक किया, हमने एंट्री लिया पुट साइड के लिए, ठीक है। और यहाँ पे आप देखोगे धीरे धीरे करके इस वाली कैंडल में आप देखोगे इस वाली कैंडल में 945 की कैंडल में हमारा एसएल हिट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे फिर nifty में हमें इस Strategy के हिसाब से एक ट्रेड मिला और वहाँ पे हमारा एसएल हिट हुआ, ठीक है। अब हम चलते हैं सेकंड ट्रेड में कि सेकंड ट्रेड हमारा कहाँ बनता। तो हमारा एसएल कौन सी कैंडल में हिट हुआ था, इस वाली कैंडल में हिट हुआ था 945 की कैंडल में, ठीक है। अब हम चलते हैं सेकंड कैंडल में, यहाँ पे 950 की कैंडल में नौ बजकर पचास मिनट की कैंडल में हम चलेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे ये कैंडल बुलिश कैंडल बनी है, प्लस प्रीवियस डे जो हाई है उसके ऊपर जाके इस कैंडल ने क्लोज दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लेंगे कॉल साइड का ट्रेड और नेक्स्ट कैंडल जैसे इसको ब्रेक करेंगे हम कॉल साइड का ट्रेड लेंगे। अब इस कैंडल को साइज देखेंगे कितनी बड़ी ये कैंडल बनी है, ठीक है।
तो यहाँ पे इस कैंडल का अगर हाई देखेंगे twenty thousand four seventy one आ रहा है, फोर सेवेंटी राउंड फिगर पकड़ते हैं। और यहाँ पे इसका लो देखेंगे कितना आ रहा है, twenty thousand four fifty eight, ठीक है। तो ये कैंडल का अगर हम साइज़ देखेंगे तो 458 का लो है और यहाँ पे हाई कितना आ रहा है, twenty thousand four seventy one का, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी तेरह पॉइंट की कैंडल बनी है, ठीक है। कितने पॉइंट की बनी है, तेरह पॉइंट की। और यहाँ पे देखेंगे उसके बाद आप देखोगे finnifty में यहाँ पे हमारा ये इस कैंडल का जो 950 की कैंडल है उसको जैसे ही 955 की कैंडल ने ब्रेक किया, ऊपर के साइड में हमने एंट्री दिया, 950 की कैंडल के नीचे का हमारा एसएल हो गया और 13 पॉइंट की कैंडल है, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे धीरे धीरे finnifty ऊपर गया और यहाँ पे आप देखोगे कितने का उसने हाई मारा है finnifty ने। थोड़ा सा हम चार्ट को नीचे लेके आते हैं, यहाँ पे देखेंगे twenty thousand five fifty six का हाई मारा है, ठीक है। हमने एंट्री कहाँ पे ली आप देखोगे, हमने ली थी twenty thousand four seventy one, four seventy two के आसपास, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे हमारा कितने पॉइंट का Target अचीव हुआ है। यहाँ पे देखेंगे अगर हम यहाँ पे राउंड फिगर भी Target अगर पकड़ते हैं तो यहाँ पे हमें अस्सी से पचासी पॉइंट का Target मिला है, पता है। हमारा एसएल कितना था, सिर्फ तेरह पॉइंट का, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे ना जब हमने एंट्री की उसके बाद सिर्फ यहाँ पे कहीं भी डरने की ज़रूरत ही नहीं थी। क्यों नहीं थी, क्योंकि यहाँ पे इस रेड कैंडल को देखेंगे छोटी सी कैंडल बनी है दस बजकर जो पाँच मिनट की कैंडल है ना, ये वाली कैंडल, एक मिनट यहाँ पे दस बज के पाँच मिनट की कैंडल बनी है, रेड कैंडल छोटी सी। इस वाली कैंडल को देखेंगे टेन थर्टी की कैंडल है, बुलिश टाइप की कैंडल बनी है छोटी सी, इसमें भी डरने की जरूरत नहीं है। इस वाली कैंडल को देखेंगे टेन फोर्टी फाइव की कैंडल, इसमें भी डरने की जरूरत नहीं है। और जितनी भी फाइव मिनट्स की कैंडल बनी है ना, सब देखना किसी ने भी प्रीवियस डे मतलब प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक नहीं किया। मैंने पहले भी बताया है, जब भी आपको ट्रेड में थोड़ा लंबा बना बने रहना है, profit थोड़ा बड़ा कमाना है, तो आप 15 मिनट्स की कैंडल में चार्ट को कन्वर्ट कर दीजिए, ठीक है। टाइम फ्रेम में 15 मिनट की कैंडल देखेंगे, जब तक प्रीवियस कैंडल का लो नेक्स्ट कैंडल ना ब्रेक करे तब तक आप वहाँ पे बने रह सकते हैं। अगर 15 मिनट्स के चार्ट को नहीं देखते तो आप 5 मिनट्स की कैंडल देख लो, वहाँ पे आप यही रूल अप्लाई कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे सिर्फ 13 पॉइंट का एसएल था और यहाँ पे हमारा Target 80 से 85 पॉइंट का हमारा Target निकल के आया है, ठीक है। और धीरे धीरे आप देखोगे उसके बाद यहाँ पे देखोगे nifty, finnifty में थोड़ा यहाँ पे काफ़ी टाइम तक एक रेंज बना। टाइम देखोगे ग्यारह बजकर पाँच मिनट से लेकर बारह बजे तक, यानी कि एक घंटे के आसपास यहाँ पे finnifty ने रेंज बनाया और फिर ऊपर के साइड में ब्रेकआउट मिला, ठीक है। और यहाँ पे आप देखोगे तो finnifty ने कितने का हाई मारा, बीस पाँच सौ बहत्तर। हमने वहाँ पे एंट्री कहाँ ली थी, बीस चार सौ बहत्तर के आसपास लिया था एंट्री, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखेंगे हमने एंट्री कहाँ पे ली थी, इस वाली कैंडल में ली थी, नाइन फिफ्टी फाइव की कैंडल में एंट्री ली थी, तो वहाँ पे बीस चार सौ बहत्तर के आसपास एंट्री ली थी और तेरह पॉइंट का एसएल था। और यहाँ पे अगर हमने इतनी देर तक वेट किया होता तो यहाँ पे हमारा सौ पॉइंट का Target मिलता तेरह पॉइंट का एसएल पे, ठीक है। तो बहुत अच्छा ट्रेड मिला finnifty में इस Strategy के हिसाब से, ठीक है। यानी कि हमने अभी तक दो ट्रेड लिया और दो में से हमारा पहला एसएल हिट हुआ और एक का Target अचीव हुआ जो कि बहुत बड़ा Target था, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे फिर nifty धीरे धीरे नीचे आया, ठीक है। और नीचे आने के बाद इस वाली कैंडल को देखोगे आप, इस वाली कैंडल को जो कि बारह बजकर पैंतीस मिनट की कैंडल है, बुलिश कैंडल बनी है, प्लस प्रीवियस डे जो हाई था उसके ऊपर ही वो कैंडल क्लोज हुई है। लेकिन देखेंगे तो ये Strategy के हिसाब से ट्रेड नहीं बनता है, बट मैंने बताया है जब भी ऐसी कोई कैंडल बने पास में जहाँ पे प्रीवियस डे हाई हो या लो हो या क्लोजिंग हो, उसी के आसपास में अगर कैंडल बनती है ना तो वहाँ पे एसएल को जो है थोड़ा बड़ा लगाने का, मतलब यहाँ पे अभी जैसे अगर हम इस कैंडल में एंट्री लेते हैं तो हमारा एसएल कहाँ पे हो जाएगा देखेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा बीस चार सौ सड़सठ पे, ठीक है। और फिर हम एंट्री ले सकते हैं, बट हमारा एसएल यहाँ पे रहना चाहिए। अब देखेंगे नेक्स्ट कैंडल ने इसको ब्रेक नहीं किया तो यहाँ भी एंट्री नहीं बनती। इस कैंडल को देखेंगे तो ये काफ़ी दूर हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंस देखेंगे हम कैंडल का बीस चार सौ अठहत्तर का कैंडल का लो है और इसका बीस चार सौ सड़सठ का, यानी ऑलमोस्ट दस Point का है डिफरेंस, तो हम यहाँ पे एंट्री नहीं लेंगे, ठीक है। अगर दो चार Point का रहेगा तो हम एंट्री ले लेंगे। उसके बाद देखेंगे finnifty धीरे धीरे कर कर ऊपर ही गया है, तो यहाँ पे देखेंगे finnifty में हमें टोटल दो ट्रेड मिले हैं Strategy के हिसाब से, जहाँ पे हमारा एक Target अचीव हुआ है और एक छोटा सा एसएल हिट हुआ। अगर एसएल का भी देखेंगे ना कितने Point का हमारा एसएल था यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारा एसएल देखेंगे इस कैंडल का हाई कितना था, इस वाली कैंडल में हमने देखा था नाइन थर्टी की कैंडल में, तो यहाँ पे बीस चार सौ छिहत्तर का हाई है और यहाँ पे इसका कैंडल का लो देखेंगे बीस चार सौ पचपन का है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा बीस Point का एसएल मुश्किल से बीस बाईस Point का एसएल था जो कि हिट हुआ, ठीक है। बट Target जो देखेंगे वो हमें बहुत अच्छे Target मिले हैं, मतलब एक डायरेक्शन में हमें पूरा अस्सी से पचासी Point का Target मिला है अगर हम थोड़ा वेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें nifty में, finnifty में इस Strategy ने बहुत अच्छा वर्क किया है और इसे हम ना एक हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन हम चेक करेंगे, क्योंकि अभी ये हम पहली बार चेक कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं कि हर दिन हमें बहुत अच्छे ट्रेड मिले Strategy के हिसाब से, क्योंकि कभी-कभी Strategy बहुत अच्छा वर्क करती है, कभी-कभी हमारे एसएल भी हिट होते हैं। जैसे कि आज के ट्रेड में अगर हम देखेंगे तो हमारा ट्रेड profit में ही क्लोज हुआ, एक एसएल हिट हुआ और एक profit मिला, एक Target अचीव हुआ, ठीक है। तो I hope ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।